जो आजका बक्तिपुन संदेश का शिर्शक है आदर के पात्र इस डिवोशी की शुरुवाज जो है मैं आपके सामने एक लंडन के जो मिशनरी है उनके उधारन से करना चाहूंगा तो उनका नाम है अर्नेस्ट ओलीवर जो वो जो मिशनरी जो थे लंडन से भारत की और नेपाल में एक मिशनरी के तोर पर वो आये थे भारत में और वो 15 साल की उम्र में उन्होंने बबतीसमा लिया और 18 साल की उम्र में वे संडे स्कूल और मिशनरी हॉल में लोग को सिखाया रुपदेश दिया कर दे थे वो मैं उनकी जिन्दगी के एक समय ऐसे मोड को बताना चाहूंगा वो एक दिन सरकस में गए होते हैं अपने दोस्तों के साथ में वहाँ उन्होंने ये महसूज किया कि परमेश्यों ने उनके हिर्दाइस इस पश्रूप से बात कर रहे हैं और और वो सरकस में जो अपना समय बर्बाद कर रहे थे जबकि बहार जो और भी आत्माएं हैं जो सू समाचार को उन्होंने सुना नहीं है परमेश्यों उस दिन उन्होंने ये समझा कि उनके लिए परमेश्यों की मर्जी क्या है उन्होंने उस दिन महसूज किया अपनी उद्धार को अपने जिन्दगी में जो उद्धार को पाया था 15 सल की उम्र में और हमने ये भी देखा कि कैसे परमेश्वन ने उनके ध्यान को उस सरकस से हटा कर अपने उद्धेश के लिए इस्तेमाल किया पयों वचन की और बढ़ते हैं दूसरा तीमूतिय दूसरा आत्या 20-23 वचन में आपके सामने पढ़ता हूं एक बड़े घर में बस सोने चांदी के ही पात्र तो नहीं होते हैं उसमें लकड़ी और मिट्टी के बर्दन भी होते हैं कुछ विशेश उपयोग के लिए होते हैं और कुछ साधारन उपयोग के लिए इसलिए यदी वेक्ति अप इन स्वामी के लिए उपयोगी सिद्ध होगा और किसी भी उत्तमकार के लिए तत्पर रहेगा जवानी की बुरी च्छाओं से दूर रहो धार्मिक जीवन विश्वास प्रेम और शांती के लिए उन सब के साथ जो शुद्ध मन से प्रभू का प्रभू का नाम पुकारते ह है प्रैतनशिल रहो मुर्खतापूर्ण बेकार के तर्क वितर्कों से सदा बचे रहो क्योंकि तुम जानते ही हो कि इन से लड़ाई जगड़े पैदा होते हैं तो इन बचनों में हम देखते हैं कि पॉलूस जो है जूटे शिक्षा को और उनकी शिक्षा को लेकर हमें अल यहां पर हम देखते हैं कि पॉलूस दो पात्रों के बारे में हमने देखा यहां पर दो पात्रों के लक्षडों के बारे में वो बात करते हैं एक आदर के पात्र एक अनादर के पात्र तो यहां पर अगर हम देखे हैं कि अनादर के पात्र कौन है तो हमें पता चलेगा कि जो आदर के पात्र होते हैं, वो बहुमल्य और उपयोगी होते हैं, और उपयोग के लायक होते हैं, और जो अनादर के पात्र होते हैं, वो बेकार होते हैं, और खाली होते हैं, और वो किसी इस्तमाल के लायक नहीं होते हैं, हम भी अपने घर में अगर किसी बरतन का इस्तमाल करेंगे बेकार बरतनों का हम इस्तमाल बिलकुल नहीं करेंगे ठीक इसी तरह परमेश्व के राच्छे में भी अच्छे बरतनों का ही आदर के बरतनों आदर के पात्र का ही हम इस्तमाल किया जा सकता है और जो आदर के पात्र हैं वो अपने आपको शुद्ध रखते हैं और उन्हें अपने स्फवव इच्छा से उन्हें इस्तमाल उपयोग में लाते हैं और वह व्यारत के वाज़ वादु कि आपने पता चलता ही कि आदर के जो पात्र है वो किस चीज से भरे होते हैं और अनादर के पात्र जो वो किस चीज से भरे होते हैं अगर हम देखें पूरे बाइबल में कि आदर के पात्र का जो सबसे उत्तम और सर्वत्तम उधारण हम किसी का दे सकते हैं तो वो केवल येशु मसी है, क्योंकि येशु मसी जो थे वो अपने चेलो को हर इक उस बुरी शिक्षा से उन्हें दूर करके रखते थे और उन्हें बचा कर रखते थे और उन्हें एक सही शिक्षा उन्हों तक पहुचाते थे परमेशुर का और उन्हें प्रेम, धार्मिकता, विश्वास और मेलमिनाप के विशय में उन्हें सिखाते थे येशु मसी में उन सारे गुड़ों से परिपून है जो एक आदर के बरतर में होना चाहिए अगर हम येशु मसी अनुगरों सच्चाई से परिपून थे यानि भरे हुए थे और वचन सोला में पड़े तो हमें पता चलता है कि येशु मसी की परिपूनता में से हम सब ने पाया यानि उद्धार और यहान एक चौदा दस और बचन दस और चौदा पढ़ेंगे तो हमें पता चलता है कि येशु मसी हमें जीवन के जल से परिपून करते हैं और सिर्फ इतना ही नहीं वो हमें जीवन का जल जो अनंकाल तक हमें उमड़ता रहेगा तो हमें इन बातों को हमेशा याद रखना चाहिए कि हम अपनी कोशिश या फिर अपने सामड या फिर अपनी इच्छा से आदर के पात्रे नहीं बने हैं बलकि हम तो पहले व्यर्थ के बातों में और व्यर्थ के चीजों में समय गवाते थे और एक खाली पात्र के समान ही थे लेकिन अब येशु मसी की परिपूर्था के कारण आज हम आदर के बर्दन बन पाए हैं और वो सब गुर्चा पहले पड़े वो हम में आये आप हमारे अंदर भरे हैं क्योंकि आज हमने येशु मसी के नाम पर विश्वास किया है आज हम चाहे कुछ भी हो चाहे हम कोई भी हो चाहे हम कुछ भी कर रहे हो हमें परमेश्वर Ernest Oliver की तरह इस्तमाल करना चाहते हैं और हमें परमेश्वर ने केवल एक हमें पात्र बनने के लिए नहीं बुलाया बल्कि हमें आदर के पात्र में परिपून होने के लिए बुलाया है और जिसका इस्तमाल किया जा सके और आदर का पात्र बनने के लिए आज हमारी पास वचन है तो आईए हम सब भी अपनी व्यक्तिकत प्रार्थना में ये प्रार्थना करें कि परमेश्वर मुझे आदर का पात्र बनाए ताकि मैं आपके राज्ज के लिए उपयोगी बनू इमेन